हम अप्लाई करने जा रहे हैं law of reflection plane mirror को समझने के लिए। लॉ ऑफ reflection आपको पता है, mirror है, कोई भी रे अगर यहाँ पे स्ट्राइक करती है तो वो रिफ्लेक्ट बैक करती है। तो यहाँ पे हम एक नॉर्मल ड्रा करते हैं, तो एंगल ऑफ इंसिडेंट और एंगल ऑफ reflection जो होता है वो इक्वल होता है। तो अभी plane mirror में समझने के लिए हमें पहले समझना होगा कि virtual image क्या होती है, real image क्या होती है। देखिए, अगर कोई भी इमेज रियल बीम के इंटरसेक्शन से बने तो ये होगी real image. तो अगर image formation real बीम के इंटरसेक्शन से नहीं बन रही है तो उसको बोलेंगे हम virtual image. वो कैसे? मान लो कि दो बीम्स ऐसे जा रही हैं, तो ये कहीं पे भी मिलेंगी नहीं। तो हम क्या करते हैं, इसको बैकवर्ड एक्सटेंड करते हैं इस रेज को, और जहाँ पे भी ये इंटरसेक्ट कर रही होंगी तो हम बोलेंगे वहाँ पे image formation हो रही है। तो ये है virtual image formation. इन दोनों में डिफरेंस के लिए हम फिर कभी बात करेंगे। अब पहले समझ लेते हैं कि plane mirror में image formation कैसे होती है। हमारे सबके घर पे plane mirror अवेलेबल है, तो plane mirror ड्रा कर लेते हैं। ऐसे plane mirror है, ये इसकी कोटेड साइड हो गई, ये प्लेन हो गया, यहाँ पे ऑब्जेक्ट पड़ा हुआ है ओ, और यहाँ पे मान लो कि आप खड़े होके देख रहे हो इस ऑब्जेक्ट को इस mirror में, तो आपको इस ऑब्जेक्ट की इमेज कैसे दिखेगी? तो हम पहली रे लेते हैं जो यहाँ से गई और यहाँ पे टकराई, इस पे हम नॉर्मल ड्रा कर लेते हैं। तो देखिए आपकी आंखों तक ये रे कैसे पहुंचेगी, कुछ ऐसे, ठीक है। अब सेकंड रे ले लेते हैं, यहाँ पे नॉर्मल ड्रा कर लेते हैं, और ये आप तक ये इमेज कैसे पहुंचेगी, कुछ ऐसे। तो रे वन और रे टू ये आपस में मिल नहीं रही हैं, कहीं पे इंटरसेक्ट नहीं कर रही हैं, तो आपको इमेज नहीं दिखेगी। तो इस इमेज को देखने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इन रेज को बैकवर्ड एक्सटेंड करना पड़ेगा, जहां पे ये इंटरसेक्ट करेंगे एक दूसरे से। तो ये कहीं पे ओ डैश पॉइंट के ऊपर इंटरसेक्ट करेंगी और आपको जो इस ऑब्जेक्ट की इमेज यहाँ पे दिखेगी mirror के बैक साइड। तो इस पॉइंट को हम पी मान लेते हैं। तो एक चीज़ क्लियर हो गई कि plane mirror में जो इमेज होती है वो वर्चुअल फॉर्म होती है। पहला पॉइंट तो ये हो गया। दूसरी प्रॉपर्टी, जो इमेज फॉर्म होती है वो सेम साइज की फॉर्म होती है। जो आपका ऑब्जेक्ट का साइज होगा सेम साइज की इमेज फॉर्म होगी। तीसरा पॉइंट ये है कि ऑब्जेक्ट जितनी दूरी पे सामने mirror के खड़ा होगा उतनी दूरी पे ही इमेज बैकवर्ड बनेगी। क्या मतलब? OP distance is equal to P O dash distance. तो आपकी ये दोनों डिस्टेंस आपस में इक्वल है। तो देखिए जो अभी मैं आपको बात बता रहा था, अब हम क्लियर पिक्चर में देख लेते हैं इसको। तो ये पी डैश पी आपका ऑब्जेक्ट है और, और उसकी जो virtual image बन रही है वो ये बन रही है। अब देखिए रे जहां से यहां जा रही हैं और यहाँ पे आपकी आईज में जा रही हैं। तो देखिए इमेज कैसे बन रही है। जब हम इन सब रेज को पीछे एक्सटेंड कर रहे हैं तो आपकी जो इमेज है वो वर्चुअल बन रही है, जो बैक साइड बन रही है mirror के।
तो यहाँ पे जो डी ज़ीरो और डी आई जो डिस्टेंस है ये इक्वल होगा। ऐसे फॉर्म होती है virtual image हमारे plane mirror में। अब हम बात करते हैं कि हमारे पास अगर एक से ज़्यादा mirror हो तो कैसे image formation होगी। तो इसके लिए मैं आपको एक फार्मूला बताता हूँ। तो number of images कितनी फॉर्म होंगी, 360 बटा एंगल माइनस वन। मैं बताता हूँ, ये एंगल होगा बिटवीन टू mirrors. तो देखिए अगर आपके दो mirror 90 डिग्री एंगल पे है तो क्या बनेगा, चार माइनस वन इक्वल थ्री। तो आपकी टोटल तीन इमेजेस फॉर्म होंगी। तो देखिए यहाँ पे आपका ऑब्जेक्ट है, तो ये दो mirror number one number two आपके जो है 90 डिग्री पे है। तो टोटल आपकी जो है one two three, three images जो है फॉर्म हो रही हैं, जो मैं आपको उस फार्मूले से बता रहा था। तो एक होता है हमारे पास खिलौना जिसको बोलते हैं हम कलाइडोस्कोप। इसमें क्या होता है, इसमें जो mirrors होते हैं वो 60 डिग्री एंगल पे होते हैं। तो अगर 60 डिग्री एंगल पे होंगे तो कितनी इमेजेस फॉर्म होंगी, 360 divided by 60 minus one is equal to six minus one is equal to five. Okay, तो हर एक ऑब्जेक्ट की पांच इमेजेस फॉर्म होंगी। अब इसका जो फिनोमिना होता है वो क्या होता है, तो कलाइडोस्कोप में क्या होता है, जो mirrors होते हैं वो 60 डिग्री एंगल पे होते हैं। तो हम ड्रा कर लेते हैं पहले mirrors जो 60 डिग्री एंगल पे होंगे। तो मान लो आपके जो mirror है, एक mirror तो आपका ये हो गया और दूसरा आपका mirror ये हो गया। तो इसमें जो एंगल है ये है 60 डिग्री। तो उसके बॉटम पे हम small bright coloured glass pieces जो है उसको स्कैटर कर देते हैं। तो मान लो ये एक ऑब्जेक्ट हमने यहाँ पे रख दिया, ये कॉइन मान लो आप एक टाइम पे, तो इसकी इमेज कैसे फॉर्म होगी। तो देखिए मैं अभी आपको इमेज फॉर्म करके दिखाता हूँ। तो आपकी इमेज कुछ ऐसे फॉर्म होगी, एक इमेज आपकी यहाँ पे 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 फॉर्म होगी और एक इमेज आपकी यहाँ पे फॉर्म होगी। एक, दो, तीन, चार, पाँच। तो हर एक ऑब्जेक्ट की पांच इमेजेस फॉर्म होंगी। तो देखिए अगर बहुत सारे यहाँ पे कलरफुल ग्लासेस के पीसेस होंगे तो एक ब्यूटीफुल पैटर्न जो है बन के आएगा, जिसको बोलते हैं हम कलाइडोस्कोप। तो ऐसे काम करता है कलाइडोस्कोप। अगर आपसे पूछा जाए कि कलाइडोस्कोप में कितनी इमेजेस फॉर्म होती हैं तो आपका आंसर होना चाहिए पाँच, क्योंकि जो mirrors हैं वो हमने 60 डिग्री के ऊपर रखे होते हैं। तो अभी हम देख लेते हैं कि जो image formation होती है उसकी जो प्रॉपर्टीज़ क्या-क्या होती हैं। First, virtual plus laterally इन्वर्टेड होती है इमेज। लेटरली इन्वर्टेड का क्या मतलब है कि आपका राइट हैंड plane mirror में आपको लेफ्ट हैंड लगेगा। कैसे? देखिए, अगर आप plane mirror के सामने खड़े होंगे, अगर ये आपका राइट हैंड होगा तो आपको लगेगा कि ये आपका लेफ्ट हैंड है। इसको बोलते हैं हम laterally inverted. Second, same size होगा ऑब्जेक्ट का और इमेज का। थर्ड, जो डिस्टेंस है वो जो इमेज के फ्रंट पे होगी वही बैक में होगी। तो यहाँ पे अगर ऑब्जेक्ट होगा तो आपकी डिस्टेंस ओ पी और इक्वल टू ओ पी डैश होगी और जो इमेज है वो बिहाइंड दी mirror बनेगी। ये है मेजर प्रॉपर्टीज जो plane mirror में image formation की होती है। सो, अभी हमने सीख लिया plane mirror और उसकी image formation. तो अभी आपको पता चल गया होगा कि plane mirror में image formation कैसे होती है और उसकी क्या प्रॉपर्टीज होती हैं।